नमस्कार दोस्तों, superstar classes में स्वागत है आपका। आज हम लोग biology के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक cell को समझेंगे। कोशिका क्या है, कोशिका के क्या-क्या कार्य हैं और कोशिका से रिलेटेड जितने भी प्रश्न एग्जाम में बनते हैं उन सभी प्रश्नों को यहाँ पर अच्छे से समझेंगे। आइए देखते हैं कोशिका। तो दोस्तों cell, cell मीन्स क्या होता है दोस्तों? तो cell मीन्स होता है ए स्मॉल कंपार्टमेंट, मतलब मीन्स कि एक छोटा कमरा, यानी कोशिका किसी भी शरीर की सबसे छोटी इकाई जीव कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। तो कोशिकाओं के अध्ययन को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? तो साइटोलॉजी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए, कोशिकाओं के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? साइटोलॉजी। कोशिका की सर्वप्रथम खोज किसने की दोस्तों? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका रॉबर्ट हुक ने। किसने की दोस्तों? रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी सर्वप्रथम। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए, SSC, stet, supertet, UPTET and other exams के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, कोशिका की खोज किसने की? तो रॉबर्ट हुक ने। आइए समझते हैं कि कोशिका को सर्वप्रथम, जीवित कोशिका को सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने देखा था दोस्तों? तो ल्यूवेनहॉक ने। किसने देखा था दोस्तों? ल्यूवेनहॉक ने जीवित कोशिका को सर्वप्रथम देखा था ल्यूवेनहॉक ने। आइए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इस टॉपिक से, कोशिका सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? तो cell थ्योरी जो दी थी स्लीडन और सयान ने। स्लीडन और सयान ने कौन सी थ्योरी दी थी? तो cell थ्योरी या कोशिका सिद्धांत सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था स्लीडन और सयान ने। आइए समझते हैं दोस्तों, sabse badi koshika कौन सी होती है? तो दोस्तों शुतुरमुर्ग का अंडा, ऑस्ट्रिच एक जो होता है, एक सबसे बड़ी कोशिका मानी जाती है और ये सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के लिए। सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है दोस्तों? तो माइकोप्लाज्मा की कोशिका सबसे छोटी मानी गई है दुनिया में। सबसे छोटी कोशिका किसे कहा जाता है दोस्तों? तो माइकोप्लाज्मा को। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को समझते हैं। जंतु कोशिका और पादप कोशिका के डायग्राम को दिखाया गया है दोस्तों। तो जो ग्रीन कलर की है ये आपकी पादप कोशिका है, जबकि ब्लू और रेडिश कलर की कौन सी कोशिका? जंतु कोशिका। तो जंतु कोशिका और पादप कोशिका में बेसिक डिफरेंस क्या होता है दोस्तों? पादप कोशिका में लवक पाए जाते हैं या क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं, जबकि जंतु कोशिकाओं में लवक नहीं पाए जाते हैं। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर है किसी भी पादप कोशिका का। और कोशिका के चारों ओर, पादप कोशिका में कोशिका के चारों ओर क्या पाई जाती है? तो cell वॉल पाई जाती है। जबकि जंतु कोशिका में क्या पाई जाती है दोस्तों? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बनी होती है बाह्य परत। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को समझते हैं दोस्तों। कोशिका शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है दोस्तों। कोशिका शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, structural and functional unit of body. कहने का मीन्स दोस्तों ये है कि cell is structural and functional unit of body, यानी कोशिका से किसी जीव का क्या है, संरचना, आकार, प्रकार बनता है। साथ ही साथ और वही सारी कोशिकाएं क्या करती हैं दोस्तों, वो फंक्शन करती हैं, जैविक क्रियाएं करती हैं, जैसे श्वसन क्रिया हुई, उत्सर्जन हुआ, गति हुआ, वृद्धि हुआ, उपापचयी क्रियाएं, ये सभी लक्षण क्या हैं किसी भी जीवित कोशिका के ये जैविक लक्षण हैं और ये कोशिकाएं करती हैं। आइए समझते हैं कि किसी भी जीव का शरीर किन से मिलकर बना होता है। तो cell क्या करता है दोस्तों, जब cell इकट्ठी होती हैं तो ऊतक का निर्माण करती हैं, जिसे हम लो, लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, टिश्यू बोलते हैं। जब बहुत सारे टिश्यू इकट्ठे होते हैं तो उन टिश्यूज को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो ऑर्गन, ऑर्गन कहा जाता है। और साथ ही साथ जब बहुत सारे ऑर्गन इकट्ठे इकट्ठे होते हैं, एक होते हैं, तो ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। और ऑर्गन सिस्टम जब किसी बॉडी को ऑर्गेनाइज करते हैं तो एक लिविंग बॉडी का निर्माण होता है। तो cell, tissue, organ, organ system और एक लिविंग बॉडी का निर्माण करते हैं। ये आपका ribosome के निर्माण में सहायता करता है। आइए समझते हैं ribosome को हम क्या कह सकते हैं। तो ribosome को प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछेगा कि कोशिका, कोशिका में प्रोटीन फैक्ट्री किस अंग को कहा जाता है, किस कोशिकांग को जाता है, तो आंसर होगा आपका ribosome. आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को समझते हैं दोस्तों। सबसे मनुष्य के शरीर में sabse badi koshika कौन सी है, largest cell in human body. तो दोस्तों न्यूरॉन कोशिकाओं को, जो आपका नर्वस सिस्टम है, तंत्रिका तंत्र है, और तंत्रिका तंत्र बनता किससे दोस्तों, तो न्यूरॉन से बनता है। तो न्यूरॉन सबसे छोटी इकाई होती है किसी भी तंत्रिका तंत्र की, और न्यूरॉन मनुष्य के शरीर की सबसे लार्जेस्ट cell है। कैसी है? सबसे लंबी कोशिका है, लार्जेस्ट cell है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक और प्रश्न बनता है कि न्यूरॉन की कोशिकाओं में क्या नहीं पाया जाता? तो दोस्तों डिवीजन नहीं पाया जाता है, विभाजन की क्षमता सबसे कम होती है, और सबसे कम विभाजन की क्षमता मनुष्य की कोशिकाओं में किसमें होती है? तो आपका आंसर हो जाएगा न्यूरॉन cell में। किसमें दोस्तों? न्यूरॉन cell में। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ से most most important super TET के लिए वो है कोशिका में कौन सा अंग है जिसमें सर्वाधिक विभाजन की क्षमता पाई जाती है, cell डिवीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है और जनरेटिव पावर कह सकते हैं सबसे ज़्यादा होती है। तो आपकी कौन सी कोशिकाएं हैं? तो लीवर cell. आंसर क्या होगा दोस्तों? Liver cell most generative cells कही जाती हैं मनुष्य के शरीर की। सबसे कम विभाजन की क्षमता वाली कोशिकाओं को हम क्या बोल सकते हैं दोस्तों? तो न्यूरॉन cell. क्या बोल सकते हैं दोस्तों? न्यूरॉन cell बोल सकते हैं। या एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, सबसे लार्जेस्ट कोशिका किसे कहा जाता है? तो तंत्रिका तंत्र को, साथ ही तंत्रिका कोशिका को कहने का मीन्स।
मनुष्य की सबसे छोटी कोशिका क्या है दोस्तों? तो स्पर्म की कोशिकाएं मनुष्य की सबसे छोटी कोशिकाएं होती हैं, जबकि मनुष्य की सबसे बड़ी कोशिका मनुष्य के शरीर में कौन सी होती है दोस्तों? तो ओवम यानी अंड कोशिका सबसे बड़ी कोशिका कही जाती है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए। और मनुष्य में सबसे छोटी कोशिका मनुष्य के शरीर में कौन सी होती है दोस्तों? तो स्पर्म कोशिकाएं होती हैं। कौन सी? स्पर्म कोशिकाएं होती हैं। मनुष्य की कम विभाजन ना होने वाली कोशिकाएं हम किन्हें बोलते हैं दोस्तों? तो न्यूरॉन cell को। किसको बोलते हैं दोस्तों? न्यूरॉन cell को। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए प्रश्न दोस्तों। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करते हैं दोस्तों। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये एक प्लांट cell आपको दिखाई दे रही है दोस्तों। प्लांट cell के सबसे बाहरी परत को हम क्या बोलते हैं? तो cell बाल कहा जाता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए। हरित लवक क्या होते हैं दोस्तों? तो हरित लवक में क्लोरोफिल पिगमेंट पाया जाता है, जो प्रकाश संश्लेषण में क्या करते हैं? सहायता करते हैं। तो यानी किसी भी प्लांट cell में सबसे महत्वपूर्ण क्रिया क्या होती है? तो प्रकाश संश्लेषण की, या कह सकते हैं फोटोसिंथेसिस की क्रिया सबसे अहम होती है। साथ ही साथ प्लांट सेल्स में सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है, वैक्यूल सेल्स पाई जाती हैं, और वैक्यूल सेल्स की बाहरी परत को क्या कहा जाता है? तो टोनोप्लास्ट कहा जाता है। वैक्यूल सेल्स में क्या भरा होता है? तो वैक्यूल cell में रंगाद्रव्य पदार्थ भरे होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को समझते हैं दोस्तों। जंतु कोशिका में प्लास्टिड नहीं पाए जाते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, किस कोशिका में लवक नहीं पाए जाते हैं दोस्तों? तो आपकी जंतु कोशिका में लवक नहीं पाए जाते हैं। मोस्टली लवक कितने प्रकार के हों दोस्तों? तो वर्णी लवक, अवर्णी लवक और, और आपका तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है थर्ड है क्लोरोप्लास्ट। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को समझते हैं दोस्तों। मोनेरा, मोनेरा के अंतर्गत किन जीवों का अध्ययन किया जाता है दोस्तों? तो मोनेरा के अंतर्गत बैक्टीरिया को रखा गया है, माइकोप्लाज्मा की कोशिकाओं को रखा गया है। एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा जाता है आपके किंगडम मोनेरा के अंतर्गत किस जीव को रखा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों बैक्टीरिया एंड माइकोप्लाज्मा की कोशिकाओं को। तो आप लोग सभी जानते हैं बैक्टीरिया कैसे हैं, सूक्ष्म जीव हैं जो हमारी पृथ्वी पर पाए जाते हैं, सर्वव्यापी जीव हैं, जल, थल, मिट्टी और वायु में पाए जाते हैं बैक्टीरिया। और कई तरह के ये अच्छी क्रियाएं भी करते हैं, साथ ही साथ ये हानिकारक क्रियाएं भी करते हैं दोस्तों। और माइकोप्लाज्मा से विभिन्न प्रकार की बीमारियां पौधों जंतुओं में फैलती हैं, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। तो माइकोप्लाज्मा मोनेरा के अंतर्गत। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात करते हैं, कवक तथा ईस्ट में उसकी जो बाह्य परत होती है वो किसकी बनी होती है? तो cell वॉल जो बनी होती है काइटिन की बनी होती है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में कई बार प्रश्न ये पूछा जाता है और supertet के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका, कवक तथा ईस्ट में जो cell वॉल होती है वो किसकी बनी होती है दोस्तों? तो काइटिन की बनी होती है। जबकि प्लांट cell दोस्तों, प्लांट cell में जो कोशिका होती है उसकी जो बाह्य परत होती है वो cell वॉल की बनी होती है, कोशिका भित्ति की बनी होती है, जो काफ़ी दृढ़ होती है। कैसी होती है? दृढ़, रिग्ड cell वॉल होती है प्लांट cell में। आइए समझते हैं कोशिकाएं कितने प्रकार की हैं दोस्तों। तो दो प्रकार की मोस्टली होती हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं और यूकैरियोटिक कोशिकाएं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, नीलहरित शैवाल। ये भी एग्जाम के लिए सबसे अच्छा प्रश्न माना जाता है कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जिनमें जो न्यूक्लियस होता है वो कैसा होता है दोस्तों, तो कम विकसित केंद्रक होता है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में। और साथ ही साथ क्या है, जीवाणु हुआ, माइकोप्लाज्मा और नीलहरित कोशिकाएं ये कैसी हैं, तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं। इनमें प्रिमिटिव केंद्रक कह सकते हैं, आद्य केंद्रक पाया जाता है प्रोकैरियोटिक सेल्स में। आइए समझते हैं यूकैरियोटिक कोशिकाएं क्या हैं। तो दुनिया में जितने भी जटिल जीव हैं, बहुकोशिकीय जीव हैं, उन सभी को उन सभी की कोशिकाएं कैसी हैं, तो यूकैरियोटिक कोशिकाएं। साथ ही साथ इसमें जो केंद्रक होता है और हिस्टोन प्रोटीन होती है, ये सभी पाई जाती हैं अच्छी मात्रा में। और यूकैरियोटिक कोशिकाएं हमारी प्रकृति की कैसी होती हैं, तो सख्त केंद्रक वाली कोशिकाएं होती हैं। तो इनमें केंद्रक कैसा होता है, वेल डेवलप होता है और DNA विथ हिस्टोन प्रोटीन। तो इसमें दुनिया के जितने भी जंतु हैं और पेड़ पौधे हैं सभी आ जाते हैं यूकैरियोटिक कोशिकाओं में। तो कोशिकाओं को हमने समझा, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं, यूकैरियोटिक कोशिकाएं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, नीलहरित शैवाल। साथ ही साथ यूकैरियोटिक कोशिकाओं में जंतु और पेड़ पौधे आते हैं दोस्तों। आइए समझते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। प्रोकैरियोटिक कोशिका, प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रक, केंद्रक कला, केंद्र, केंद्रक, केंद्रक कला, mitochondria, chloroplast, Golgi body, endoplasmic reticulum नहीं पाए जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि कौन से ऑर्गन प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाए जाते हैं, तो केंद्रक, केंद्रक झिल्ली और साथ ही साथ mitochondria, chloroplast, Golgi body, endoplasmic reticulum अनुपस्थित होते हैं। इसमें अनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है परंतु इसमें क्या नहीं पाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाई जाती। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक तो पाया जाता है, या केंद्रक नहीं, अनुवांशिक पदार्थ तो पाया जाता है, लेकिन हिस्टोन प्रोटीन नहीं पाई जाती है। जबकि जो केंद्रीय पदार्थ होता है वो उसके कोशिका द्रव्य में कैसा होता है, सस्पेंडेड होता है। आइए समझते हैं प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के अंतर्गत दुनिया की माइकोप्लाज्मा की cell और साथ ही साथ बैक्टीरिया, नील हरे शैवालों को इसमें रखा गया है। कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है दोस्तों, तो कोशिका में वह कौन सा अंग है जो सबसे बड़ा होता है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्लास्टिड होता है। कौन सा है, तो कोशिकांग ओरिजिनल्स, तो प्लास्टिड होता है। और कोशिका का सबसे छोटा ओरिजिनल्स कौन होता है दोस्तों, तो ribosome. ribosome को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक, केंद्रक झिल्ली, mitochondria, endoplasmic reticulum, लवक, गोल्गी बॉडी सभी कोशिकांग पूर्ण विकसित होते हैं दोस्तों। और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है, फैक्ट है सबसे इंपॉर्टेंट, DNA विथ क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है या उपस्थित होती है। दुनिया में जितने भी पेड़ पौधे हैं, जंतु हैं, उन सभी कोशिकाओं में यूकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं जो बहुकोशिकीय जीव हैं। साथ ही साथ बात करते हैं lysosome को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो आत्मघाती थैले कहा जाता है, सुसाइडल वैक्स कहा जाता है।
इनमें कौन से एंजाइम पाए जाते हैं? तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाते हैं किसमें? तो lysosome में। आइए समझते हैं केंद्रक की खोज किसने की दोस्तों? तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट supertet के लिए रॉबर्ट ब्राउन ने की। और केंद्रक के अंदर जो केंद्रिका होती है वो किसका निर्माण करती है? तो आप तो ribosome का निर्माण करती है। साथ ही साथ lysosome की खोज किसने की दोस्तों? तो डी डुबे ने। किसने की? डी डुबे ने lysosome की खोज की। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करते हैं। पादप कोशिका में क्या पाया जाता है? तो कोशिका वित्त cell वाल पाई जाती है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न किसी भी एग्जाम के लिए। जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसे हम अर्धपारगम झिल्ली भी कह सकते हैं, जो किसी भी कोशिका को घेरे रहती है। साथ ही साथ दोस्तों समझते हैं जीव द्रव्य में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है दोस्तों? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए ऑक्सीजन तत्व। कौन सा तत्व? ऑक्सीजन तत्व। जीव द्रव्य को जीवन का भौतिक आधार किसने माना था? तो हक्सले ने माना था दोस्तों। cell वाल जंतु जंतु कोशिका में नहीं पाई जाती है। किसमें नहीं पाई जाती है दोस्तों? तो जंतु कोशिका में cell वाल नहीं पाई जाती, उसके स्थान पर क्या पाया जाता है? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की झिल्ली पाई जाती है। साथ ही साथ दोस्तों समझते हैं जंतु कोशिकाओं में सेंट्रोसोम और प्लास्टिड नहीं पाए जाते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए। तो इस तरह हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस किया जो आपकी super TET, bank, PCS and other exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। अब आ, आपको नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए सभी दोस्तों को धन्यवाद।